फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आपके लेकर आए हम मूली का अचार घर पर हम कैसे बनाते हैं, बहुत ही सरल तरीके से और कोई ज़्यादा मसाले भी नहीं डालेंगे, सिर्फ हम दो तीन मसाले से ही मूली का अचार बनाकर तैयार करते हैं। तो चलिए फटाफट उस अचार की कर लेते हैं तैयारी।
हमने ली है मूली और मूली बहुत ही अच्छी है, सर्दियों में आ रही है तो इसका बनाएँगे हम अचार। तो उससे पहले हमने मूली को धोकर साफ़ कर लिया था और इसके जो चिक्कल है ऊपर के, इस तरीके से हम इसको सारे चिक्कल को हटाकर मूली को साफ़ करेंगे। तो इस तरीके से मैंने सारी ही मूली साफ़ करके इसके चिक्कल हटा लिए हैं और उसको बाद में हम कट करेंगे। और मूली का अचार है, बहुत ही टेस्टी बनता है, जो इसकी जड़ है ना, उसको भी हटा देंगे, आगे पीछे के दोनों की साइड हम हटा देंगे और मूली को इस तरीके से कट करेंगे। आप चाहें तो इसमें लंबे पीस भी डाल सकते हैं। तो हमने इसे गोल शेप में कट किया है मूली को। और मूली का अचार डालने के लिए हमें चाहिए सरसों और राई भी कहते हैं इससे, और हमें चाहिए नमक स्वाद के अनुसार, और हमने लिए हल्दी, और हम लेंगे लाल मिर्च। लाल मिर्च स्पाइसी थोड़ा हम बनाएँगे तो लाल मिर्च हम बढ़िया सी डालेंगे एक चम्मच। और हमने लिया है सरसों का प्योर तेल, और हमने मूली को कट करके और थोड़ा सा धूप लगा ली थी इसमें। आप चाहें तो इसे पंखे के नीचे भी थोड़ा सा सुखा सकते हैं, जिससे इसका पानी है थोड़ा सा सूख जाएगा और मूली का अचार हमारा ख़राब नहीं होता है, सालों साल चलता है। तो हमने सरसों को ना पीस लिया था, जिसे हम राई भी कहते हैं। तो मैंने पीस कर इसको साफ़ करके रख लिया है। तो हम बस इतनी ही दो चम्मच सरसों डालेंगे इस इतनी मूली में। और हमने सरसों को इसमें डाल देते हैं। पहले हम सारी मसाले इसमें डालेंगे, उसके बाद हम तेल सरसों का गर्म करके ही डालेंगे, जिससे कि अचार हमारा ख़राब नहीं होता है। और हमने एक चम्मच इसमें लाल मिर्च डाली है और एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे हम। थोड़ा सा हम हल्का लाइट अचार बना रहे हैं और एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। तो मूली का अचार हम सिर्फ चार ही मसाले इसमें प्रयोग में ले रहे हैं। आप इसमें डालें तो मेथी दाना भी डाल सकते हैं भून कर पीस कर, और आप चाहें तो इसमें कलौंजी भी डाल सकते हैं, लेकिन हम अभी सादा सिंपल अचार बना रहे हैं और इसमें आप सौंफ भी डाल सकते हैं। तो हमने इसमें तेल डाला है, वो गर्म करके ही डाला है, जिससे कि हमारा अचार बहुत ही ज़्यादा दिनों तक हम इसको स्टोर कर कर खा सकते हैं। तो मूली का अचार देखिए ना कितना अच्छा है, हमने इसको मिक्स कर दिया सारे मसालों को और इसका ऑयल डालकर इसको अच्छे से हम रख देंगे एक डिब्बे में पैक करके। तो देख रहे हैं ना आप, मूली का अचार कितना अच्छा लग रहा है और खाने में तो इतना टेस्टी लगता है कि अगर आप रोटी इसके साथ में दो खाएंगे तो आप दो रोटी एक्स्ट्रा भी इसमें खा सकते हैं। इतना टेस्टी हमारा मूली का अचार बनने वाला है। तो इसको हम एक जार में रख देंगे। तो इसको हम दो दिन बाद अचार को देखेंगे, तब हमारा अचार है ना फुल तैयार होगा।
तो ढक्कन लगाकर इसको रख देते हैं। आप चाहें तो इसे धूप में थोड़ा सा रख सकते हैं, उससे भी अचार बहुत जल्दी हमारा पक के तैयार होता है। तो दो दिन हो गए हैं और अचार को हम देखते हैं चेक करके कि अचार हमारा अच्छे से बनकर तैयार हुआ कि नहीं हुआ है। तो मूली का अचार अभी थोड़ा सा लग रहा है मैं फीका, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पानी नहीं छूटा है। तो इसमें जब पानी आ जाएगा तो हम इसमें देखेंगे एक दिन बाद। तो एक दिन हो गया हमारा तो हम मूली का अचार चेक करके देखेंगे। तो आपने देखा होगा मैंने जार को पूरा भर के रखा था और जार है ना कितना ही कम हो गया है, क्योंकि मूली का अचार है थोड़ा सा पिचक गया है, उसमें थोड़ा सा पानी भी जार में आ गया है। तो समझ लीजिए मूली का अचार पूरा हमारा बनके तैयार हो गया है। तो इसको एक चम्मच से हम देखते हैं तो कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी हल्दी का बिल्कुल अच्छा आया है और चटपटा स्पाइसी हमारा मूली का अचार बनके तैयार हो गया है। और देखिए इसमें पानी भी आ गया, इसका पानी है ना बहुत टेस्टी लगता है। तो इसी तरीके से हमने मूली का अचार बनाकर तैयार किया है। तो हम एक प्लेट में इसको निकाल के दिखाते भी हैं आपको। तो बहुत टेस्टी लगता है, हमारे घर पर तो मूली का अचार ऐसे ही बनता है। तो अचार में वही टेक्सचर आया है जो कि हमें अचार में चाहिए था। बहुत ही खट्टा खट्टा सा अचार बनता है और टेस्टी भी लगता है। अगर आप अचार मूली का जैसे भी डालते हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा।
तो कैसा लगा आपको ये मूली का अचार? अगर पसंद आया तो लाइक करना ना भूलिए और दोस्तों को भी शेयर करिएगा। और मेरे चैनल पे आप नए नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हाथ में दबा दीजिए, तभी तो आपके पास हमारी सारी न्यू वीडियो आएंगी। तो फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।